दोस्तों, अभी अभी एक कंपनी ने यहाँ पे अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से Stock Split एंड आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा। बात करेंगे स्टॉक के फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा इसी Stock Split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Split अनाउंस कर दिया है टू इस टू टेन के रेशियो से। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो आइए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 49.73% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल के हिसाब से कुछ ज्यादा ही अच्छे रिटर्न्स हैं। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के वन डे रिटर्न की, तो आज के दिन में स्टॉक 5.13% अप था एंड स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली 42 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की, तो इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 17.8 करोड़ की है। 52 वीक हाई है स्टॉक का 51 रुपीस का एंड वहीं जो 52 वीक लो है वो 21.8 रुपीस का है। स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक हाई की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि हमें बताता है कि जो स्टॉक है अभी एक अपवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। बात करें इस कंपनी के स्टॉक के पीई रेशियो की, तो 28.3 का है, जो कि एवरेज है। बुक वैल्यू स्टॉक की 17.2 रुपीस की है। डिविडेंड यील्ड जीरो का है। आर ओ सी ई की बात करें, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 10.9% का है and R O E return on equity 8.09% का है। तो आर ओ सी ई और आर ओ ई 15 टू 18% के ऊपर हो तभी अच्छे माने जाते हैं, बट ये यहाँ पे कम है तो आप कह सकते हो कि हाँ कंपनी का return on capital employed and return on equity काफ़ी कम है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीज़ की है। डेट टू इक्विटी रेशियो सिर्फ 0.01 का है, जो कि हमें बताता है कि जो कंपनी है ऑलमोस्ट यहाँ पे डेट फ्री है। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 2012 से लेकर 2022 तक का डेटा अवेलेबल है हमारे पास में। हम लास्ट वन ईयर को कंपेयर करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं सेल्स की, जहाँ पे 2021 के अंदर में कंपनी की सेल्स 0.82 करोड़ की थी, वहीं 2022 में बढ़ के 1.05 करोड़ की हो चुकी है। एंड अगर हम लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी देखें तो हर साल ऑलमोस्ट कंपनी की जो सेल है वो यहाँ पे बढ़ती आ रही है। बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो 2021 के अंदर में जहां 0.49 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, वहीं 2022 के अंदर में 0.75 करोड़ पे आ चुका है। एंड कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी अच्छे तरीके से इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। नेटवर्थ की, सॉरी, नेट प्रॉफिट की बात करें यहाँ पे तो 2021 के अंदर में 0.35 करोड़ का था एंड, अ, 2022 के अंदर में ये भी इंक्रीज होकर 0.53 करोड़ पे हो चुका है। लॉन्ग टर्म के अंदर कंपनी का नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे सालाना इंक्रीज होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारे पास में 2020 से मार्च के वाले क्वार्टर से लेके दिसंबर 2022 वाले क्वार्टर तक का लेटेस्ट डेटा अवेलेबल है। तो दिसंबर 2022 के क्वार्टर के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है करंटली 42.93% की है एंड बाकी का पूरा स्टेक कंपनी का रिटेल इन्वेस्टर्स के पास यानी कि पब्लिक के पास में है, जो कि 57.07 परसेंट का है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स मैं कहना चाहूँगा इतने अच्छे नहीं है, काफ़ी बेकार है इनफैक्ट। ऐसा इसलिए बिकॉज एक तो ऑलरेडी यहाँ पे प्रमोटर्स के अलावा रिटेल इन्वेस्टर्स यानी कि पब्लिक ही है, foreign institutions, other domestic institutions ये सब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के अंदर में नहीं है। एंड ये ना ये ना होने के बावजूद भी यहाँ पे जो मेजॉरिटी ऑफ द स्टेक है, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में मेजॉरिटी ऑफ द स्टेक है वो यहाँ पे प्रमोटर्स का होना चाहिए था, बट यहाँ पे प्रमोटर्स का ना होके वो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स यानी कि पब्लिक के पास में है। तो इस वजह से मैं कहना चाहूँगा जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। एंड अगर हम लॉन्ग टर्म में भी देखें तो प्रमोटर्स यहाँ पे अपना स्टेक लिक्विडेट करते आ रहे हैं। हालांकि सितंबर 2020 के क्वार्टर के अकॉर्डिंग प्रमोटर्स का स्टेक 38.17% पे आ चुका था, बट सितंबर 2020 के बाद से कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने अपना स्टेक यहाँ पे इंक्रीज करना वापस से स्टार्ट कर दिया है। तो हो सकता है आने वाले दो से तीन क्वार्टर के बाद में जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं उनका स्टेक हमें और भी इंक्रीज होता हुआ यहाँ पे देखने को मिल जाए। अब आइए बात करते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है कॉन्टिनेंटल सिक्योरिटीज लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 538868। एंड वहीं अब अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स टोटल दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। या फिर अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटियथ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटियथ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।